नमस्कार, Kiran'sKitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ गर्मी के मौसम की खास स्पेशल रेसिपी मैंगो मस्तानी बनाना शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे हम पीने का नहीं बल्कि खाने का बोलेंगे। इस रेसिपी को हम चम्मच से एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि बिल्कुल बढ़िया गाढ़ी बनकर तैयार हुई है। देखिए, आपको पास से भी दिखाती हूँ कि कितनी टेस्टी दिख रही है ना, इसका लुक कितना बढ़िया दिख रहा है और खाने में तो लाजवाब। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और एंजॉय कीजिए। तो आइए जल्दी से इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। आज हम गर्मी के मौसम की एक स्पेशल रेसिपी मैंगो मस्तानी बनाने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, उसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का आम लिया, उसे अच्छे से साफ करके छिलका हटा के और बड़े बड़े पीसेस में कट करके रखा है। थोड़े से आम के पीसेस मैंने बिल्कुल छोटे छोटे कट किए हैं। 8-10 अंगूर उसे भी छोटे से कट करके रखा है और थोड़ी सी मेरे पास ब्लैक किशमिश थी तो वो मैंने इस्तेमाल की है। तो एक एक टेबल स्पून तीनों चीज़ें हैं जो कि मैंने एक छोटा चम्मच शक्कर और 1 टेबल स्पून पानी डालकर शुगर सिरप में इन फ्रूट्स को डिप करके रखा है। 15-20 मिनट पहले ही मैंने रख दिया था ताकि सारे फलों में अंदर तक मिठास आ जाए। इसी के साथ ही 2 टेबल स्पून में शक्कर का इस्तेमाल करूंगी। अगर आप शक्कर की मात्रा कम चाहें तो कम भी डाल सकते हैं। इसी के साथ गार्निशिंग के लिए 2 बादाम हैं, इसे मैंने कतरन में कट करके रखा है। 2-3 काजू थे, उसे भी इस तरह से टुकड़ों में कट कर दिया। 7-8 किशमिश और थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। और फ्रेंड्स, इसके अलावा इसमें मैं ये जो मेरे पास केसर पिस्ता वाली आइसक्रीम है इसका भी इस्तेमाल करने वाली हूँ। आपके पास जो भी आइसक्रीम हो आप उसे इसमें डाल सकते हैं। और आधा कप ही मैं इसमें दूध ले रही हूँ क्योंकि मैंगो जूस जो हम बनाएंगे वो हमें गाढ़ा गाढ़ा चाहिए क्योंकि हम उसे चम्मच से ही इंजॉय करेंगे। अब सबसे पहले हम मिक्सी के जार में आम के पीसेस, दूध और शक्कर डालकर इसका जूस तैयार कर लेते हैं। मैंने मैंगो जूस बना के तैयार कर लिया और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि हमें इतना गाढ़ा जूस चाहिए इस तरह से, तभी हम उसे चम्मच से इंजॉय कर पाएंगे। इसलिए हमने ज़्यादा दूध भी नहीं डाला, बस आधा ही कप दूध डाला है और इस तरह से बिल्कुल गाढ़ा हमारा जूस तैयार है। देखिए, चम्मच में है तो वो बिल्कुल भी गिर नहीं रहा है जब तक हम उसे गिराए नहीं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। मैंने सर्व करने के लिए 2 कांच के ग्लास ले लिए हैं। अब फ्रेंड्स, जो शुगर सिरप में हमने मैंगो, ग्रेप्स और ब्लैक वाली किशमिश जो काट के इसे डिप करके रखी थी, इसे डाल देंगे। तो इस तरह से मैं 2 चम्मच डाल दे रही हूँ।
इसे इक्वल कर देंगे। और इसके बाद में अब हमने जो मैंगो जूस बना के तैयार किया था वो इसमें ऊपर से डाल देंगे। देखिए लग रहा है ना कितना खूबसूरत। इतना ग्लास ही भरेंगे क्योंकि इसके ऊपर अब हमें आइसक्रीम लगानी है। इसी ग्लास में भी निकाल लेती हूँ। अब जो मैंने केसर पिस्ता आइसक्रीम ली थी वो एक चम्मच में निकाल लिया है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए कितनी खूबसूरत दिखने लगी। इस ग्लास में भी मैं आइसक्रीम डाल देती हूँ। दोनों ग्लास में मैंने आइसक्रीम भी डाल दी है। अब फ्रेंड्स जो हमने डिप करके शुगर सिरप में फ्रूट्स रखे थे उसे भी हम थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर डेकोरेट कर देंगे इस तरह से। और जो थोड़े से हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे वो भी डाल देंगे। बादाम कतरे, काजू। फ्रेंड्स एक बार आप इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत मज़ा आएगा। किशमिश भी लगा देते हैं। और जो हमने थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ली थी इसे भी डाल दिया। तो आप देख सकते हैं कि हमारी बहुत ही टेस्टी नई रेसिपी मैंगो मस्तानी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं तो अपने बेटे के साथ इसे एंजॉय करने जा रही हूँ। आप भी एक बार जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, टेस्ट कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपसे फिर मुलाकात होगी ऐसी ही एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you.